दोस्तों, अगर आप अपने घर, ऑफिस, शॉप में फ्लोरिंग में टाइल्स लगवाने जा रहे हो या प्लान कर रहे हो फ्लोरिंग में टाइल्स लगवाने की, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है। इस वीडियो हम आपको बताएंगे tile cost, labour cost, cement कितना लगेगा, सैंड कितना लगेगा, टाइल्स गैप में वाइट सीमेंट कितना लगेगा, ए टू जेड पूरी जानकारी मिलेगी आपको। दोस्तों, वीडियो पूरा देखना, आधी अधूरी जानकारी नुकसान देती है। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और बेल आइकन ज़रूर ओपन करें। दोस्तों, इस वीडियो में हम ब्रांडेड टाइल्स की बात करेंगे, जैसे कजारिया। आप सब जानते हैं कजारिया कंपनी भारत की सबसे अच्छी टाइल्स कंपनी में से एक है। हम जो टाइल्स यूज़ कर रहे हैं वो विट्रीफाइड टाइल्स है और टाइल्स का साइज़ दो बाई चार है। अब बात करते हैं टोटल कितना खर्चा आएगा फ्लोरिंग में दस बाई दस के रूम में। सबसे पहले बात करते हैं सैंड की। 100 स्क्वायर फीट टाइल्स के लिए हमको 20 स्क्वायर फीट सैंड लगेगा। सैंड की कीमत जो है वो साठ रुपये है, तो 20 से अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो बारह सौ रुपये का सैंड हो गया। इसमें हमने चार एक का मसाला यूज़ किया है, यानी एक परात सीमेंट और चार परात सैंड लिया है। टाइल्स लगाने से पहले जो मसाला बिछाते हैं वो हमने दो इंच लिया है। ये डिपेंड करता है कि आपके फ्लोर बेस कैसा है। सेकंड नंबर पे हम बात करते हैं सीमेंट की। सीमेंट हमारे चार बैग यूज़ होंगे। एक बैग की कीमत अगर 400 है तो 400 से चार को मल्टीप्लाई करेंगे, सोलह सौ रुपये निकल के आता है। सीमेंट हमने एक तो मसाले में यूज़ करना है और जब मसाले के बाद टाइल्स हम सेट करते हैं तो उसमें घोल यूज़ होगा। उसके बाद चारों तरफ जो हमारी स्कार्टिंग या बॉर्डर जो लगता है वहाँ यूज़ होगा। उसके बाद हमारे दस से पंद्रह परसेंट जो है वेस्टेज में जाता है cement. Third is labour rate. देखो, जितना बड़ा टाइल्स का साइज़ होगा उतनी ज़्यादा लेबर का रेट होगा। दो बाई चार के टाइल्स के लिए सोलह रुपये पर स्क्वायर फीट हमने दिया है। ये कम ज़्यादा हो सकता है आपके सिटीज़ में। सौ स्क्वायर फीट मान के चलो सोलह से हम मल्टीप्लाई करते हैं तो सोलह सौ रुपये इसका लेबर चार्ज हो गया। अब इसमें बॉर्डर यानी स्कार्टिंग का रेट भी ऐड होगा जो रूम के चारों तरफ लगेगा। उसको हम रनिंग फिट में नापते हैं। दस फीट के रूम में चारों तरफ से अगर हम इसको ऐड करेंगे तो चालीस रनिंग फिट निकलेगा। चालीस इंटू सोलह छः सौ चालीस ये हो गया टोटल सोलह सौ प्लस छः सौ चालीस, बाईस सौ चालीस रुपये लेबर का खर्चा आएगा टाइल्स फ्लोरिंग में। अब बात करते हैं वाइट सीमेंट की। दोस्तों, रूम के फ्लोरिंग के टाइल्स हमने जॉइंट में कोई गैप नहीं दिया है। रूम में पानी का काम बहुत ना के बराबर होता है, इसलिए हमने वाइट सीमेंट यूज़ करी है और इसी वजह से हमने टाइल्स केमिकल में ना लगाकर सीमेंट में लगाए हैं। हमने दो के जी वाइट सीमेंट यूज़ की है, उसकी कॉस्ट पचास रुपये है। अब बात करते हैं टाइल्स की कॉस्ट की। हमारा एरिया है सौ स्क्वायर फीट और स्कार्टिंग यानी बॉर्डर का एरिया मिलाएं तो चालीस रनिंग फीट टाइल्स वो है। दो बाई चार का कजारिया विट्रीफाइड टाइल्स हम यूज़ किया है, बहुत मजबूत होता है, लाइफ भी बहुत अच्छी होती है, शाइनिंग भी बहुत अच्छी होती है और लॉन्ग टाइम के लिए शाइनिंग बनी रहती है, डल नहीं होता। ये स्क्रैच प्रूफ भी होता है, छोटे मोटे स्क्रैच इसमें नज़र नहीं आते।
हमारे रूम का साइज़ है सौ स्क्वायर फीट। एक बॉक्स में कितना एरिया कवर होगा वो है सोलह स्क्वायर फीट, यानी एक टाइल में आठ स्क्वायर फीट का माल होगा। ये समझो दोस्तों, कोई भी एरिया आप आसानी से निकाल लोगे। एक टाइल्स यानी आठ स्क्वायर फीट का होगा तो एक बॉक्स में सोलह स्क्वायर फीट एरिया कवर होगा। टोटल एरिया है हमारा सौ स्क्वायर फीट और एक बॉक्स में हमारा जो कवर हो रहा है वो है सोलह स्क्वायर फीट। अब हम सौ को सोलह से डिवाइड कर देंगे, हमारा जो आंसर आएगा सिक्स पॉइंट टू फाइव होगा। अब हमें पॉइंट टू फाइव बॉक्स तो कोई देगा नहीं, तो हमको लेने पड़ेंगे सेवन बॉक्स टाइल्स के। दोस्तों ये बात हुई 100 स्क्वायर फीट की, जिसमें हमें सात बॉक्स चाहिए। अब बात करते हैं स्कर्टिंग यानी बॉर्डर की, चार इंच का बॉर्डर हमारे चारों तरफ लगेगा, चालीस रनिंग फीट उसमें लगेगा। उसके लिए कम से कम हमें एक बॉक्स की ज़रूरत पड़ेगी। बॉक्स टाइल्स के हुए एट बॉक्स, मैंने बताया था एक बॉक्स में सोलह फीट टाइल्स का माल निकलता है। सोलह को एट से मल्टीप्लाई करेंगे तो रिजल्ट आएगा हमारा एक सौ अट्ठाईस स्क्वायर फीट टाइल्स। अब बात करते हैं हमने जो टाइल्स लिया है वो मान के चलो पैंसठ रुपये स्क्वायर फीट का लिया है। अब इसको टोटल करते हैं एक सौ अट्ठाईस इंटू पैंसठ, तो हमारा रिजल्ट जो निकल के आएगा वो आएगा आठ हज़ार तीन सौ बीस। अब देखते हैं फुल टोटल कितना हुआ। सैंड हुआ हमारा बारह सौ रुपये का, सीमेंट हुआ हमारा सोलह सौ रुपये का, लेबर हुआ हमारा बाईस सौ चालीस का, वाइट सीमेंट हुआ हमारा पचास रुपये का, टाइल्स हुआ हमारा आठ हज़ार तीन सौ बीस का। टोटल निकल के आया तेरह हज़ार चार सौ दस रुपये। अब एक चीज़ और रह गई दोस्तों, वो है भाड़ा। शोरूम से घर पर जो टाइल्स के बॉक्स आएंगे उसकी कॉस्ट दो सौ रुपये मान लो, तो टोटल कॉस्ट जो हमारा हुआ वो तेरह हज़ार छः सौ दस रुपये हुआ। यानी दस बाई दस के रूम में टाइल्स फ्लोरिंग, वो भी भारत की बेस्ट कंपनी के साथ, उसका खर्चा आएगा तेरह हज़ार छः सौ दस रुपये हुआ। ये कम ज़्यादा हो सकता है। टाइल्स को कौन सी यूज़ कर रहे हो, सीमेंट की जगह आप केमिकल यूज़ कर रहे हो या आप गैप में एपॉक्सी फिल करा रहे हो। दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ओपन करें ताकि हमारी न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।